नमस्ते, Regional Flavours में आपका स्वागत है। जैसे पोलर बेयर्स गर्मियों में खूब सारा खा के सर्दियों में हाइबरनेशन में चले जाते हैं, वैसे ही मैं सर्दियों के लिए स्नैक बना के रखने लगती हूँ, क्योंकि जैसे जैसे सर्दियाँ बढ़ती हैं किचन में जाकर काम करने का मन कम करने लगता है। इस वीडियो को देखने के साथ साथ आप भी इसे बनाकर रख सकते हैं। जल्दी से आप चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे एक कप मैदा और इसमें डालेंगे वन फोर टेबल स्पून मंगरेल, इसे कलौंजी भी कहते हैं। उसके बाद हम लेंगे वन फोर टेबल स्पून अजवाइन, इसको हम हाथों के बीच रगड़ कर डालेंगे। ऐसा हम कह सकते हैं कि इसे हाथों के बीच रगड़ने से इसका स्वाद अनलॉक हो जाता है और इससे एक बहुत ही रिफ्रेशिंग खुशबू आती है। उसके बाद इसमें डालेंगे वन फोर टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और फिर इसमें डाल देंगे स्वादानुसार नमक। नमक डालने के बाद हम इसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल या फिर घी और घी डालकर हम इसमें मोयन लगा लेंगे। अगर आप इसमें घी का प्रयोग करेंगे तो घी को हमें गर्म करके प्रयोग करना है। हमें इसमें घी थोड़ा-थोड़ा करके डालना है ताकि मोयन सही लगे। अगर मोयन ज़्यादा लग जाएगा तो जब आप इसे कढ़ाई में डालेंगे ये टूटने लगेगा और अगर मोयन कम रह गया तो ये बहुत ही सख्त बनेगा। और इसमें हमें घी तब तक मिलाना है जब तक आपकी मुट्ठी बंद करने पर ये अपना शेप होल्ड ना करने लगे। और अब देखिए मुट्ठी बंद करने पर मैदा अपना शेप होल्ड कर पा रहा है। इसका मतलब है कि इसमें मोयन अच्छी तरह से लग चुका है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका कड़ा आटा गूँथ लेंगे। हमें इसमें पानी एक साथ नहीं डालना है, क्योंकि अगर इसमें ज़्यादा पानी पड़ जाएगा तो आपको और मैदा डालना पड़ेगा और उससे नमक और सारी चीज़ें जो इसमें हमने डाली हैं सबका बैलेंस बिगड़ जाएगा। अब मैदे को अच्छी तरह से हम गूँथ लेंगे। अब इसमें और पानी डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब हम इसे एक मिनट के लिए मार लेंगे और फिर इसे ढककर पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। और ये देखिए, अब मैं मैदा को एक छोटे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लूँगी और इसे ढककर रख दूँगी। और पंद्रह मिनट के बाद हम इसे कटोरी से निकाल लेंगे और इसे निकाल कर इसे थोड़ी देर के लिए और मार लेंगे। जब हम इसे एक बार और मार लेते हैं तब इसके नमक पारे या nimki बहुत ही अच्छी बनती है। इसे मारने के बाद हम इसकी लोई काट लेंगे और इसे बेल लेंगे। हम इसकी तीन लोइयां बना लेंगे और उसमें से एक लोई लेकर उस पर थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क लेंगे।
और आटा छिड़कने के बाद हम इसे जितना पतला हो सके उतना पतला रोल कर लेंगे। और इसे रोल करने के बाद हम इसे बिल्कुल पतला पतला काट लेंगे। जैसे हम नमक पारे को थोड़ा बड़ा बड़ा काटते हैं, वैसे ही nimki को हम बिल्कुल छोटा छोटा काटते हैं और इसे जो हम नमकीन बनाते हैं उसमें प्रयोग करते हैं। पहले हम इसे एक तरफ से लंबा लंबा काटेंगे और फिर जब ये एक तरफ से कट जाए तो दूसरी तरफ से भी हम इसे छोटे छोटे चौकोर में काट लेंगे। ये देखिए, हमें इतने बड़े बड़े टुकड़े इसके कर लेने हैं। जब हम इसे काट लेंगे तब हम चाकू की सहायता से इसे चौकी से निकाल लेंगे। अगर ये एक दूसरे पर चिपक जाते हैं तो आप परेशान नहीं होइएगा। जब आप इसे तेल में डालेंगे तो ये अपने आप अलग-अलग हो जाएंगे। इसे चौकी से अलग करने के बाद हम एक कढ़ाई में लेंगे रिफाइंड ऑयल और उसे बिल्कुल हल्का सा गर्म कर लेंगे। इसे हमें बस इतना गर्म करना है कि जब भी हम नमक पारों को कढ़ाई में डालें तो ये छोटी-छोटी बुलबुले इनसे निकलने लगें। हमें तेल को इससे ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नहीं तो हमारी nimki जल जाएगी और ये अच्छी तरह से पकेगी नहीं और ना ही ये कुरकुरी बनेगी। और ये देखिए, तेल में जाते ही ये बिल्कुल अलग-अलग हो गई है। इसको कड़छी से थोड़ा-थोड़ा और अलग कर दीजिए और इसे हम बिल्कुल धीमी आंच पर सुनहरा होने तक तल लेंगे। जब ये थोड़ी पक जाए तब कड़छी को इस तरह से कढ़ाई में बीच में रखकर आप चलाते रहिए ताकि ये हर तरफ से एक जैसी सिके। इसे हम पेशेंस के साथ बिल्कुल अच्छी तरह से तलेंगे। और ये देखिए, ये बिल्कुल अच्छी तरह से सुनहरी हो चुकी है। अब हम इसे कढ़ाई से निकाल लेंगे। इससे ज़्यादा सुनहरा हम इसको नहीं करेंगे और इसको हम एक जाली वाले बर्तन में निकालेंगे। और ये देखिए, मैं इसे कढ़ाई पर किनारे ला रही हूँ और थोड़ी देर इसे रोक कर इसका तेल कढ़ाई में वापस जाने दे रही हूँ और फिर इसे जाली वाले बर्तन में निकाल ले रही हूँ। और बस हमारी nimki की रेसिपी बनकर तैयार है। इसे आप ऐसे भी चाय के साथ खा सकते हैं या फिर अलग-अलग तरह की नमकीन आप इसको डालकर बना सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को Like कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इस रेसिपी को अपने दोस्तों के साथ Share कीजिए। अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए। आपसे मिलते हैं हम अगली वीडियो में।